हाई दोस्तों मैं हूँ आपके साथ अन्वी सूद आपका स्वागत है न्यूज एक्सप्रेस में पंजाब की केट्रीना कहे जाने वाली बिग बॉस 13 की जान शहनास को और किल आजकल खूब लाइम लाइट में बनी हुई है ये तो हर कोई जानता ही है कि हाली में शहनास को सबी घरवालों ने महाईदा से जादा जेलिस बताया था जिसके बाद सना मानो पागल ही हो गई हो उन्होंने गुस्से में आकर ना सिब खुब ड्रामा किया बलकि वो तो सलमान खान से भी बत्तमीजी कर वैठी थी इतना ही नहीं सलमान ने तो सिधार्थ को चितावनी भी दे डाली थी कि शहनास तुमसे प्यार कर वैठी है वहीं दोस्तों हाली में मैंने आपको बताया ही था कि सलमान के गुस्सा होने पर शहनास के पापा संतो सिंग सुक ने अपनी बाते रखी थी और बताया था कि वो घर से बेघर नहीं हुई है और वो मेकर से भी बात कर चुके हैं लेकिन अब जो शेहनास के पापा ने बोला है वो सुनकर आप जरूर शॉक्ट हो जाएंगे दरसल हाली में एक इंटर्वियू में संतोस सिंख सुख ने कहा कि जो भी हुआ ये सिर्फ और सिर्फ टियार्पी के लिए किया गया है मेरी बेटी को अच्छा खासा प्यार मिल रहा था लेकिन अचानक से कुछ ऐसा कर दिया जिसकी वज़ा से उसकी इमेज खराब हो ये लोग मेरी बेटी को गलत दिखाने की कोशिश कर रही है ये सब मेकर्स ने टियार्पी को भड़ाने के लिए किया है शेहनास जब भी रोती है तो सिर्फ पूरा देश नहीं रोता बल्कि अमेरिका, कैनडा के लोग भी अपसेट हो जाते है पता नहीं क्यों शेहनास को बुरा बना रहे है इसलिए क्योंकि उसे जनता बहुत प्यार कर रही है जब पता है शेहनास को जलन शब से प्रॉब्लम है तो क्यों ऐसा टास्क दिया इतना ही नहीं इसके अलावा शेहनास के पापा ने ये भी कहा कि वो नहीं चाहते कि सिर्फ नास की जोड़ी तूटे वैसे दोस्तों अब जल्द ही घर में फैमली टास्क होने वाला है वहीं शेहनास के पापा घर के अंदर आएंगे जहां वो एक तरफ अपनी बेटी सना को तो समझाते नजर आएंगे ही साथ ही साथ पारस छाबरा की बाट भी लगाएंगे वैसे आपको क्या लगता है क्या मेकल्स ने जानकर शेहनास सिर्की जोड़ी को लेकर ये सब बवाल किया क्या जो भी शेहनास के पापा बोल रहे हैं वो सही है आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं और बिग बॉस से जोड़ी खबरों को जानने के लिए आप हमारे साथ बने रहे हैं आप हमारे साथ बने रहे हैं झाल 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 झाल